तो व्यूअर्स, आज हम आपको KineMaster में बताने वाले हैं कि कैसे आप chroma key का यूज़ करिए। तो उसके लिए हम लोगों को एक नया सिक्सटी सिक्सटीन इंटू नाइन का रेशियो का वीडियो बनाएंगे, जिसमें हम लोग सबसे पहले एक वीडियो इंसर्ट करेंगे। वीडियो को इंसर्ट करके फिर हम लोग एक वीडियो और इंसर्ट करेंगे, लेकिन अब की लेयर पे इंसर्ट करेंगे। लेयर पे इंसर्ट करने के लिए green color का हमने एक वीडियो बना रखा है एनिमेटेड ऑलरेडी, उसको ले आए और इसको यहाँ पर पूरा सेट किया। जब आप सेट करिएगा तो यहाँ पर आकर के आपको स्प्लिट स्क्रीन करना पड़ेगा। स्प्लिट स्क्रीन करके जब आप इसको करिएगा तो ये स्प्लिट स्क्रीन हो जाएगी, मतलब ये green वाला पोर्शन इस पे फिक्स हो जाएगा। आप chroma key करिएगा आप और इसको अनेबल करिएगा तो आपका animation दिखेगा। तो चलिए देखते हैं कि कैसे दिखता है। तो इसके लिए हम लोगों को प्ले करना पड़ेगा। तो ये देखिए हमारे चैनल का नाम एक बार राइट से आएगा, एक बार लेफ़्ट से आएगा। अब हम लोग फालतू का सीन जो और आगे है उसको डिलीट कर सकते हैं। तो इसके लिए ये वाला सेलेक्ट करिए और यहाँ से ट्रिम स्प्लिट करके ट्रिम राइट कर दीजिए, तो आपका एक वीडियो बन गया। अब हम लोग दूसरा कोई सीन लाते हैं यहाँ पर और देखते हैं कि कैसे काम करेगा। तो फिर से हम लोग यहाँ जाएंगे, एक दूसरा सीन ले आएंगे। अब जब दूसरा सीन ले आए हम लोग तो उसमें फिर एक हम chroma key वाला ही वीडियो लाएंगे। तो उसको फिर से लेयर पे जाएंगे और वहाँ पर मीडिया में जा कर के chroma key वाला वीडियो जो फ्री का है, पिक्साबे से लिया है, उसको यहाँ पे लाएंगे। लेकिन अब की chroma key के सारे फीचर्स हम लोग सीखेंगे। तो इसको जब सेट किया तो यहाँ पर आकर फिर से आपको स्प्लिट स्क्रीन करना पड़ेगा और यहाँ पर आइएगा। अब स्प्लिट स्क्रीन करके आपको chroma key यूज़ करना पड़ेगा। अब chroma key में जब आप एनेबल करिएगा तो ये देखिए, क्योंकि इसमें पहले से शो मास्क है तो ये मास्क हो गया। यहाँ पे एक फैसिलिटी और है, इसके थ्रू आप अपने मास्क को कम ज़्यादा दिखा सकते हैं। आपकी, आपके पर डिपेंड करता है कि आपको क्या चाहिए। तो इस तरह से डिटेल को हम चेंज कर सकते हैं इस वाली सेटिंग के थ्रू। तो इस तरह से हम लोग अपने वीडियो में मास्क डाल सकते हैं। अब हम लोग इस वीडियो को रन करके देखेंगे कि कैसा इफ़ेक्ट आ रहा है। तो यहाँ पे ये देखिए मास्क वीडियो में इसमें ड्रैगन फ्लाई जो दिख रही है वो कैसी दिख रही है, इसको रन करके देखते हैं। तो ये देखिए ड्रैगन फ्लाई जो है वो उड़ रही है और उसी वाले एक्वेरियम में फिक्स हो गई। इसको आप घटा बढ़ा भी सकते हैं और अपने ऊपर वाले वीडियो के हिसाब से सेट कर सकते हैं। लेकिन चलिए हम लोग इधर का वीडियो ट्रिम कर देते हैं। तो स्प्लिट करा और ट्रिम राइट कर दिया। अब हमारा ये वीडियो पूरा बन गया chroma key के सारी फैसिलिटी के साथ। तो अब हम लोग इस पूरे वीडियो को रन करेंगे। तो देखिए पहले वाले में animation जो हमने बनाया था वो चलेगा और दूसरे वाले में animation जो हम ले आए हैं दूसरा वीडियो वो बनेगा। तो ये जो पहले वाले में animation है ये खुद बनाया है chroma key पे और दूसरे वाले में animation ड्रैगन फ्लाई फ्री दोनों वीडियो को डाउनलोड किया गया है। तो इस तरह से हम लोग अपने chroma key के सारी फैसिलिटी को यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। और मेरा चैनल जो इसमें दिख रहा है ratan agarwal it informer आपको दिखाया, इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मेरे सोशल मीडिया लिंक्स पे जाइएगा, कम्युनिटी पे जाइएगा और पोल्स में प्लीज़ आप लोग आंसर करिए और क्वेश्चन करिए कि आपको क्या और वीडियो चाहिए किस टॉपिक पे, तो हम आपको उसको प्रोवाइड करेंगे। Thank you.